नमस्कार दोस्तों, स्वागत है चैनल पे। दोस्तों, यह है न्यूटन डिस्क। स्कूल प्रोजेक्ट में इसे काम में लिया जाता है, जो इंद्रधनुष के सारे रंगों को मिक्स करके उसे वाइट कलर के अंदर कन्वर्ट कर देता है। तो देखिए दोस्तों, किस तरीके से बनता है, शुरुआत करते हैं। एक हमें चाहिए कार्डबोर्ड, नीचे से थोड़ा मोटा होना चाहिए, और उसमें हम लगाएंगे एक डीसी मोटर। ये मैंने डीवीडी प्लेयर में से निकाली है, तो ये आपको इजीली मिल जाएगी। ग्लू गन की सहायता से हम इन सबको चिपकाएंगे। दोस्तों, ये जो मोटर है उसके साथ में मैंने ये छोटी सी एक प्लेट है जो इजीली इसमें फिट हो जाती है, एक पुली की तरह है, तो ये भी हमने उसमें से निकाल लिया है। छोटा सा पाइप है, स्टैंड के काम आएगा, और नाइन वोल्ट की बैटरी इसको चलाने के लिए। तो देखिए दोस्तों, ये सारी चीज़ें आपको अरेंज करनी है। अब आपको क्या करना है कि जो ये मोटर है, सबसे पहले हम मोटर को ही फिट कर लेते हैं। इस मोटर को ग्लूगन की सहायता से इसके ऊपर टॉप पे चिपकाना है। ये पाइप है दोस्तों जो बेस मैंने लिया है वाइट कलर का, आप इसकी जगह कुछ भी ले सकते हैं जो भी आपके पास अवेलेबल हो, कोई लकड़ी का टुकड़ा हो या फिर कार्डबोर्ड हो मजबूत सा। तो ये अंदर से खोखला है, तो इसमें से मैं वायर निकाल लेता हूँ ताकि वायर हमारी एक्स्ट्रा दिखे ना। अब हम इस मोटर को सामने की तरफ मुंह करके ग्लूगन की सहायता से धीरे धीरे चिपका देंगे। अब दोस्तों, मेरे पास जो भी सामान था मैं उसी की सहायता से सब कुछ बना रहा हूँ। हो सकता है कि आपके पास सामान दूसरा हो या कम हो, तो आप अपने हिसाब से अरेंज करिएगा। आप अपना दिमाग लगा के सबको सेट करना है। सेट करना मैं आपको सिखा देता हूँ। ये देखिए, ग्लू गन तो मैंने चिप गन से चिपका लिए। यदि आपके पास गन नहीं है तो आप उसको लाइटर के द्वारा गर्म करके भी लगा सकते हैं ग्लू स्टिक को। अब ये देखिए दोस्तों, नीचे से बेस है, इसको भी हम इसी ग्लू गन की सहायता से चिपका देंगे। तो दोस्तों, आपको ये एक एक करके चीज़ें कर लेनी है। आपको सबसे पहले मोटर देखनी है, आपकी मोटर चालू है या नहीं है, क्योंकि अगर मोटर आप डायरेक्ट बैटरी से लगा के इसको आराम से चेक कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब देखिए दोस्तों, हमें क्या करना है, एक के बाद एक आपको प्रोसेस में समझाता जाऊंगा। इसके अंदर जो मोटर जब घूमेगी तो साथ में हमें एक प्लेट घुमानी है जो कार्डबोर्ड की बनी हुई होती है, थोड़ी सी मोटी होती है। तो हम उसके लिए क्या करेंगे कि एक प्रकार यानी कि कंपास की सहायता से एक गोल गोल आकृति बना लेंगे एक कार्डबोर्ड के ऊपर, मोटे से कार्डबोर्ड के ऊपर, और इसी को हम काटेंगे। और काटने के बाद में दोस्तों हम इसको सात कलर इसमें लगाएंगे। तो सेवन कलर डिवाइड करने के लिए हमें इसके जो बराबर बराबर इसको भागों में बांटना है। तो सबसे पहले हम बीच में एक लाइन खींच लेंगे, उसके बाद में हम डी की सहायता से एक पचास या बावन डिग्री का एक कोण बना लेंगे, और इसी तरीके से हम सारे कोण बना कोण बनाएंगे। और आखिरी में आप देखेंगे तो जो कोण बचा हुआ है वो बावन डिग्री का ही बचा हुआ है, यानी कि बराबर बराबर हिस्सों में इसको बांट लेंगे। टोटल हमें सात हिस्से करने हैं इस सर्किल के, क्योंकि हर सर्किल में हमको अलग अलग कलर चिपकाना है। और वो जो कलर हम चिपकाएंगे वो आपके पास कलरफुल पेपर होगा, उसको काट के इसके अंदर भर देंगे ताकि हमारे पूरी डिस्क वो अच्छी दिखे, सुंदर दिखे। दोस्तों, आप चाहें तो अगर आपके पास डिफरेंट कलर के कागज़ नहीं है तो आप इसके अंदर स्केच कलर या मोम कलर के द्वारा भी इसको कलरफुल कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, मैंने 52 डिग्री समथिंग इसको लेके और ये बराबर बराबर हिस्सों में इसको बांट दिया है। अब देखिए दोस्तों, एक एक बन चुका है। उसके बाद में दूसरा कोण बनाएंगे, तीसरा बनाएंगे, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, ये सातों कोण इसमें देखिए बन चुके हैं एक एक करके। अब देखिए दोस्तों, हमें ये ये जो शीट है इसको इस तरीके से काट लेनी है ताकि ये जो हमारी लाइन है अंदर, उसके अंदर ये आसानी से फिट हो जाए। और हमें आप ग्लूगन या फिर ग्लूगन से तो नहीं चिपकेगी, खैर आपको फेविकॉल वगैरह कोई लिक्विड ग्लू लगानी है इसके अंदर और इस तरीके से आपको चिपका देनी है। अब देखिए दोस्तों, आप ध्यान रहे कि आपको सारे कलर इसके अंदर लगाने हैं, तो आपको एकदम पेपर छोटे छोटे कटिंग करके आपको रख लेने हैं पहले, और उसके बाद में आप एक एक करके इसको लगाएंगे। सबसे पहले मैं इसके अंदर ग्रीन कलर लगा देता हूँ और जो भी दूसरा कलर है मेरे पास वो इसमें लगा देता हूँ मैं। एक एक करके सारे कलर्स जो मैंने लिस्ट दी है कलर की आपकी शुरू के वीडियो में, वही आप इसके अंदर यूज़ कर लीजिएगा। अब देखिए दोस्तों, जो भी सात कलर है वो हमारे इंद्रधनुष से मिलते जुलते कलर हैं और यही कलर होंगे जो हमें इसमें चिपका के इसको तेज़ी से घुमाएंगे डिस्क को। तो जैसे डिस्क तेज़ी से घूमेगी तो हमारे जो सारे कलर हैं वो इस तरीके से मिक्स हो जाएंगे और मिक्स होने के बाद में हमें ये सारे कलर वाइट दिखाई देंगे। तो यही newton की डिस्क है। अब देखिए दोस्तों, ये काली छोटी पुली है, इसको बीच में सेंटर में होल करके इसको इसमें लगा देंगे और ग्लू गन की सहायता से इसको अच्छी तरह फिक्स कर देंगे, क्योंकि ये जो पुली है मोटर इसी पुली को घुमाएगी। इस पुली में जो होल होता है वो मोटर की शाफ्ट में बहुत ही अच्छी तरीके से फिट होता है और ये जो पुली है वो हमारी डिस्क को घुमाएगी। तो दोस्तों, जैसे हम डिस्क घुमाएंगे तो हमें सारे कलर वाइट दिखाई देंगे। हो सकता है कि ये आप जो कैमरे में जब रिकॉर्ड करते हो तो ये वाइट शो नहीं करता है, और जब आप इसको आंखों से देखोगे तो आपको इसमें वाइट कलर शो हो जाएगा। अब ये पुली देखिए दोस्तों, इसमें लग चुकी है और साथ में हमारी ये डिस्क है जो हमने बनाई थी वो भी लग चुकी है। चलिए हम इसको अब चढ़ा के देखते हैं। हमारे पास ये नाइन वोल्ट की बैटरी है और जैसे ही दोनों वायर आप इसमें कनेक्ट करेंगे तो हमारी डिस्क घूमने लगेगी। आप वायर किधर भी कनेक्ट कर सकते हैं, इसमें प्लस और माइनस का कोई झंझट नहीं है, क्योंकि डिस्क या तो सीधी घूमेगी या उल्टी घूमेगी। देखिए दोस्तों, इस तरीके से डिस्क घूमती है। अब ये इसमें वाइट कलर आपको दिखाई नहीं दे रहा है क्योंकि ये कैमरे से रिकॉर्ड किया हुआ है। आप अपनी खुली आंखों से देखेंगे तो ये वाइट कलर दिखाई देगा और ये ही newton का डिस्क होता है और इसको डिस्पर्शन डिस्क भी कहा जाता है। देखिए दोस्तों, कैसा लगा मेरा प्रोजेक्ट, मेरा टॉपिक, प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा। धन्यवाद।